कहना है क्या बेटे मुंबई वालों ने गाया है क्या अरे मारे दादा की ओर से 11 रुपय का अशिर्वाद है बहुत बहुत धन्यवाद है धन्यवाद है सुने अरे तुमसे कितना प्यार ये हम वाले आप लोगों से करोंगी की इतको फिर सुनेगा अरे तुमसे कितना प्यार ये हम कहें नहीं सकते और तुमसे पिछड़के एक पल जिन्दा रहें नहीं सकते अरे तुमसे पिछड़के एक पल जिन्दा रहें नहीं सकते ओमित्वा आरे ओमित्वा आरे आरे तुझे मेरा प्यार कुकारे आरे ओमित्वा आरे तुझे मेरा प्यार कुकारे आरे आरे ओमित्वा आरे तुझे मेरा प्यार कुकारे आरे आरे यह तो तर्ज हो गई तुझे मेरा गीत भुकारे आरे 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 आ अर्जुन महाभार स्वरु हो गई युद के मैदान में जब अर्जुन ने देखा कि ये सब अपने लड़ने आए है अर्जुन ने कहा कनया से प्रभू मैं युद नहीं करूँगा मैं युद नहीं करूँगा कनया ने कहा क्यों अर्जुन ने कहा ये सब तो अपने है फिर मैं इन से कैसे युद कर लूँ मैं युद नहीं करूँगा तो कनहिया समझाने लगे, मुकेजी, कनहिया समझाने लगे, और कह क्या रहे, बस एक एक शब्द को सुनिये, निवेदर करूंगी दादा जी से भी, सुनो जो थे, कनहिया ने कहा अर्जुल, अरे कर्म छेत्र में खड़े हो पारत, बभुक्षा बड़े पुद से. बावगजशर बडें। क्या पजात्ते हो बैठे त्रिवेदन कर रही हूं आप लोगों से एक लाइन को सुने सावार राजा कलाया ने कहा अर्जुल अरे कर्म छेत्र में खड़े हो बारत मोह से तुम अब सिंचित हो और कुल्ती सुत कोशल के कारण सारे जग में चर्चित हो निवेदन करूँगी हमारे बीच में बिद्वान लोग बैठे हुए हैं एक एक शब्द को फेले आप देखीगा के काल के अरे काल के जैसे नागों द्वारा हो हे पारत तुम अर्चित हो और कौन यहां कितने पानी में इन सबसे तुम परचित हो तुम कह रहे हो अपने हैं अगर यह तुम्हारे अपने होते तुम से लड़ने नहीं आतें तो कौन यहां कितने काल कितने पारी में इन सबसे तुम परचित हो तुम्हारे कितने रहे तुम्हारा यह और अगर युद्ध के मैदान में कायर यदी बन गए अगर तो म्रत्यू निश्चित है धन्यवादे अगर कायरता करोगे तो तुम्हारी म्रत्यू निश्चित है तो कह रहा हूँ अर्जुल अर्जुल हे पारत मारो बैटे मारो इन्हों दवडा दवडा के मारो हे पारत मारो मारो भ्राता की लजर से ना निहारो मारो मारो ब्राता की लजर से ना निहारो बस इनको मारो क्योंकि मरने के बाद ही तो इनका तारण तरण होगा इनको मारो और इनको तारो अरे इने संघारो मारो ब्राता की लजर से ना निहारो मारो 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 ब्राता की लजर से ना निहारो मारो मारो दूसरी बाद सुनीगा अर्जुन ने कहा कैसे मारो कैसे अरे मैं कैसे भूल जाओं कि मैं इनके साथ खेला हूँ मारा मेरे भाई है यह सब अपने है फिर करहिया ने समझाया और कहा क्या क्या अरे करनी करे सत्रुके जैसा क्या बात है क्या बात है और इसी बात पर आदनी समानी हमारे बैया सुधीर चंदन जी आपकी और से एक स्वेक रुपय का आशिरवाद आया है रदे से मैं आशिरवाद चाहूंगी मैं पहचानती नहीं हूँ आज आपको देख रही हूए आपका आशिरवाद मिल गया है मुझे यही मेरे लिए बहुत है सुनीगा इतना काओंगी पंक्तियां सुने अभी अभी पिल्कुल सुने आईए कहना है दारा जी भीया जी पंक्तियों को गौर से सुनीगा कहना है क्या अरे करनी करे सत्र के जैसा कहो पाथ कैसा हित है और करमे धर्म धोजा तुम धारो जिससे होना जनहित है शब्तों का चैन देखिए देखिए भाई साब करमे धर्म धोजा तुम धारो जिससे होना जनहित है और अर्जुन शाय तुम भूल गए हो न जाने कितने कितने लोगों के प्राण चले गए इस मुथ में और तुम कह रहे हो कि मैं युद नहीं करूंगा तो सुनो अरे कंचन सातन लुटा गए जो उनका नाम संग रहित है और कलस सुधा को त्याग रहे तुम समझ रहे हो कर रहित है तो कनहिया ने कहा अरजुल अरे काका भती जो की डूब होती नई या जग में बोहित है और कर हो जोड के बैठे भारत मन क्यों मोहित है तुम्हें आदेश देरा हूँ अरजुल अर थनुस सर थारो मारो काका की नजर से ना निहारो मारो मारो हे पारत मारो काका की नजर से ना निहारो गीत को छोटा कर रही हूँ अंति मा सुने लाग समझाने पर कनया के अरजुन मान नहीं रहे हैं कनया को क्लोध हा गया कनया ने का सुनो मैं कह रहा हूँ कि जब ये मरेंगे तभी तो तरेंगे तो इनको तारो और इनको मारो कहने लगे कनया पहले मारो फिर काटो इनको अरे क्रपा चारे वात रोला चारे भी वाँ पेटे वाँ वाँ पेटे वाँ एक एक सब्त सुने का ढोला से या बाथ है क्या बाथ है या या बाथ है बहुत अची वाँ पारे कि बच्छेपा परिदम मैंने वेदन करूंगी जैसे चंदन बहाँ से सुनीए हर क्रपा चार वात रोड़ा चार भी लेकर सस्त्र सुसच्चित है और कुटिल तु सासन तुर योधन भी योधा पिकट सत्रुचित है अरजुन तुम कह रहे हो मैं लड़ूगा नहीं सरा देखो अपनी आखों को खोल के देखो किक्रत वर्मा जैदत के करगों करतो रक्त से रणजित है और कपटी अस्वत थामा भी तो करके कपट नलजित है कपटी अस्वत थामा भी तो करके कपट नलजित है तो कहा अरजुन से कनया ने अरे कुल दीपक बन सरस पिता माँ जग में पूजित है और किया रोशनी जीवन में किये पुन्ने अर्चित है तो अरजुल इन्हे संखारो मारो बाबा की नजर से ना निहारो मारो मारो इन्हे संखारो मारो इन्हे संखारो मारो बाबा की काका की चाचा की मामा की नाना की मित्र की नजर से ना निहारो मारो मारो बहुत बहुत धन्यवाद है आपने आशिरवाद दिया है मेरी मेहनत सफल हो गई है हलो यह वह ऐसा नहीं बोला जैसे भूल रहा था दो चक्र में बहुत अच्छा बोला है हलो यह बढ़ा देजिसे सारे माई का अपने आपका मुला है जवाब के वाल एक आंत्रा से के वाल एक आंत्रा से ताकि आपको यह भी ना लगे जगी ते जवाब नहीं है तुम से है कितना प्यार ये हं कह नहीं सकते तुम से है कितना प्यार ये हं कह नहीं सकते तुम से विचड़ के हम तो जिन्दा रह नहीं सकते ओ मित्वारे आरे तुझे मेरा प्यारे पुकारे आरे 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 आपका गीत कह रहा है कि पार्थ आप मारो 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 बाबा की तरह नहीं हारो ये देखेए बाबा की तरह नहीं हारो आदनी दादा सुधीर चंदन जी मेरे जवाब को सुनिएगा केवले एक आंत्रा में जवाब दे रहा हूं हाला कि मेरे पास तीन आंत्रा में जवाब है समय कम है इसलिए एक आंत्रा में ही आप लोग सुनिएगा भगवान श्री किसन संधी प्रस्ताव लेके जाते हैं यहां आपने कहविया मारो लेकिन एक मौका करहिया ने दुरियोधन को दिया था और कहा था सुनीगा कहा क्या था जवाब आपके पास तुरत पहुं जाएगा के पीता के तुलिप पीता इस सभा में अरे पिता के तुल्लि पिता महां बैठे सब के जोस्तन रच्छ के हो और इसता दान्या ये प्रिय राजा होता जो जनता का रच्छ के हो ये पिता महां आप इस कुल के संडच्छ के हैं और जो ये धृत्राश्ट बैठे हैं ये इस राज के रच्छ के हैं क्योंकि ये राजा है इसलिए निवेदन कर रहा हूं सुनीगा राजन आप पताएं मुझे को कि रच्छ के हो या भच्छ के हो इन पांड़ों के लिए कोई भी गाड़े उसका क्या जब दीनानात अंग रच्छ के हो इसलिए निवेदन कर रहा हूं कि आज भी इन्हें पांच गाउं देदो लडाई मत मचाओ निवेदन कर रहे हैं पांड़ों की तरफ से के युद्ध को तारो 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 या बेवी की नजर से ना निहारो तारो तारो या युद्ध को तारो युद्ध को टारो बैरी की तरह से ना निहारो इसी प्रकार से जब समझाते समझाते नहीं माने तब ये बाद में बात आती है लेकिन इसके पहले संधी प्रस्ताव आया था अब चलते हैं मैं अपनी कमेटिस निवेदन कर रहा हूँ कि आप लोग क्या सुनना चाहते हैं वो मैं आपको सुनाओं सुनिएगा